Pipe ए और बी किसी टैंक को 12 घंटे 16 घंटे में भर सकते हैं। पाइप सी इस टैंक को 24 घंटे में खाली कर सकता है। सभी तीनों पाइपों को एक साथ खोल दिया जाता है, लेकिन चार घंटे बाद ए पाइप को बंद कर दिया जाता है। खाली टैंक को भरने में कितना समय लगेगा? ए किसी टैंक को 12 घंटे में भरता है, बी जो है इसे 16 घंटे में भरता है, लेकिन सी जो कि खाली करने वाला है 24 घंटे में खाली कर लेता है। अगर मैं एलसीएम लूँ तो हो जाएगा 48, ए का एफिशिएंसी चार, बी का एफिशिएंसी तीन और सी का एफिशिएंसी हो जाएगा दो, जो कि ये खाली करने वाला है। सभी तीनों पाइपों को चार घंटे के लिए एक साथ खोला जाता है। तो जो प्लस वाले हैं वो काम करेंगे भरने का, जो माइनस वाला है वो खाली कर, करने का काम करेगा। चार तीन सात और ये माइनस दो करेंगे पाँच, यानी कि एक घंटे में जो काम होगा टोटल कितना होगा, पाँच ही होगा, यानी कि पाँच ही कैपेसिटी के साथ टंकी भरेगी। और बोला गया कि चार घंटे तक खोला जाता है, इंटू चार करो कितना हो जाएगा बीस। अब टंकी बीस भर गई है, अड़तालीस में से बीस घटाएंगे तो रिमेनिंग कितना हो जाएगा भाई आपका, रिमेनिंग हो जाएगा अट्ठाईस। तो टैंक अभी भी अट्ठाईस खाली है। उसके बाद ए को बंद कर दिया जाता है। जब ए को बंद कर दिया जाएगा तो रिमेनिंग टैंक जो है, रिमेनिंग टैंक जो है भरने में कितना समय लगेगा। अब देखो ए को हमने बंद कर दिया, बचा बी और सी। बी जो है भरने वाला है और सी जो है खाली करने वाला है। अगर एक घंटे में काम कितना होगा, तीन भरेगा, लेकिन ये दो उसी टाइम खाली कर देगा, तो भरेगा कितना, वन भरेगा। तो भाई अट्ठाईस बटे में कर दो आप यहाँ से वन, रिमेनिंग रिमेनिंग कितना है अट्ठाईस है, अट्ठाईस बटे में कर दो वन, यानी कितना हो जाएगा आठ का अट्ठाईस घंटा। तो अट्ठाईस घंटे में टैंक जो है, जो खाली टैंक है वो भरेगा। अगर आपसे पूछता है कि टोटल टैंक कितने घंटे में भरता है तो अट्ठाईस प्लस चार कितना होता है, बत्तीस।